प्यारे विद्यार्थियों, स्वामी Keshwanand Online Class में आपका पुनः स्वागत है। जैसा कि हम अव्ययीभाव समास में उपसर्गों का और अव्ययों का अध्ययन कर चुके हैं और वो कौन-कौन से हैं। अधि उपसर्ग, समस्त पद में यदि अधि उपसर्ग है तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में सप्तमी विभक्ति एक वचन लगा करके अंत में अधि के स्थान पर इति लिख देते हैं। इसके बाद हमने यदि समस्त पद में उप उपसर्ग है तो संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में उप के स्थान पर समीपम लिख देते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा अनु। अनु समस्त पद में यदि अनु उपसर्ग है तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में पश्चात या योग्यम लिख देते हैं। बात करें आगे निर, यदि संज्ञा पद में सम सॉरी समस्त पद में निर उपसर्ग है तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में निर के स्थान पर अभावे लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं? अभावे। बात करें उसके बाद प्रति। प्रति अव्यय भी है और उपसर्ग भी है। तो देखते हैं प्रति समस्त पद में है तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद को कितनी बार लिखेंगे? दो बार। दो बार लिख करके अंत में अंत, प्रति के स्थान पर प्रति लिख देते हैं। अब बात करें इसके बाद यथा। यदि यथा अव्यय है समस्त पद में तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में द्वितीय विभक्ति एक वचन लगा करके अंत में यथा के स्थान पर अंतिक्रम में लिख देते हैं। इसके बाद हमने पिछले वीडियो में पढ़ा स, सहितम अर्थ में होता है। यदि समस्त पद में स है तो संज्ञा पद में तृतीय विभक्ति लगा करके अंत में स के स्थान पर सहितम लिख देते हैं। और यदि स सादृश्यम अर्थ में है तो संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में स के स्थान पर सादृश्यम लिख देते हैं। दोनों बातें बताई थी। उसके बाद स के बाद हमने पढ़ा समृद्धि अर्थ में सुपसर्ग। यदि समस्त पद में सुपसर्ग है तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में सु के स्थान पर समृद्धि लिख देते हैं। तो विद्यार्थियों, यहाँ तक का हमने अध्ययन कर लिया था। आज हम पढ़ें, देखिए वृद्धि अर्थ में मैंने कल पिछले वीडियो में बताया था कि सु उपसर्ग है जो समृद्धि अर्थ में होता है और दुर या दुष उपसर्ग वृद्धि अर्थ में, विवृद्धि अर्थ में। देखो विवृद्धि है ये, विधन वृद्धि करेंगे तो वृद्धि बनेगा, ठीक है। या हम वृद्धि को कह सकते हैं दुर्गति। कैसी गति? दुर्गति यानी बुरी गति। <coughs> विवृद्धि कह दो या फिर दुर्गति कह दीजिए, ठीक है। इन दोनों अर्थों में दुर या दुष, दुर या दुष उपसर्गों का प्रयोग होता है।
वृद्धि और दुर्गति, इन दोनों अर्थों में दुर या दुष उपसर्गों का प्रयोग होता है। दुर हो चाहे दुष हो, इन दोनों अर्थों में वृद्धि और दुर्गति अर्थ में। जब समस्त पद में दुर या दुष हो तो समास विग्रह कैसे करोगे? संज्ञा पद में कौन सी विभक्ति लगाओगे? षष्ठी। दुर या दुष उपसर्ग समस्त पद में है तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में दुर या दुष के स्थान पर विरिद्धि लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं? विरिद्धि। ये समझ में आपको आ जाना चाहिए। यदि समस्त पद में दुर या दुष उपसर्ग हैं तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके दुर या अंत में दुर या दुष, दुर या दुष के स्थान पर वृद्धि लिख देते हैं। देखिए दुर दुर आपको यहाँ पे दुष है, ये दुर है, ये दुर, यहाँ पे दुष है। <coughs> दुर और दुष दोनों प्रकार के उदाहरण दिए हैं। किसी उदाहरण में दुर उपसर्ग है और किसी उदाहरण में दुष उपस-, दुष उपसर्ग है। कोई सा ही उपसर्ग हो, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ये दोनों वृद्धि अर्थ में या दुर्गति अर्थ में प्रयुक्त होते हैं। समास विग्रह करेंगे तो संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा देंगे और दुर या दुष के स्थान पर वृद्धि लिख देंगे। वृद्धि, देखिए इस तरह से दुर के स्थान पर वृद्धि लिख दिया हमने। यवन संज्ञा शब्द है यवन, यवन में षष्ठी विभक्ति लगाई आप, यवना नाम, क्या होगा? यवना नाम, यवना नाम वृद्धि हो गया, देख लीजिए। शक, शक संज्ञा पद है, सकाणाम, सकाणाम और दुर के स्थान पर क्या कर दिया हमने? वृद्धि, ठीक है। चोल, दुष को हटा दें तो चोल, चोलाणाम, चोल में षष्ठी लगाई आप, चोलाणाम, दुर, दुष या दुष, दुर के स्थान पर क्या लिख देंगे? वृद्धि। हिंसक संज्ञा पद है, हिंसक में षष्ठी विभक्ति लगाई आप, हिंसकाणाम, हिंसकाणाम, हिंसकानाम और दुर के स्थान पर वृद्धि। हूण, हूण में षष्ठी लगाई आप, हूणानाम, क्या होगा? हूणानाम और दुर के स्थान पर क्या हो जाएगा? वृद्धि। दुष को हटाओ, क्या है? पापी। पापी, देखो ये पापी शब्द ऐसे लिखते हैं, पापी।
शब्द ये है पापी, वैसे पापिन शब्द होता है। इसमें छोटी की मात्रा हटाई, सॉरी बड़ी की मात्रा हटा के छोटी की कर दी। मैंने आपको नियम बता रखा है नपुंसक लिंग में बदलने के लिए। बड़ी की मात्रा है तो छोटी की मात्रा कर दीजिए, नपुंसक लिंग में बदल जाएगा। पापी का करिए षष्ठी विभक्ति पापी नाम, और दुष् के स्थान पर अंत में क्या लिख देंगे? वृद्धि। क्या लिख देंगे? वृद्धि। ठीक है, तो इसी तरह आपको समास विग्रह करना सीखना है। दुर्यवनम का होगा यवनानाम वृद्धि, दुर्सकम का होगा सकाणाम वृद्धि, दुष्चोलम का होगा चोलानाम वृद्धि, दुष दुर्हिंसकम का होगा हिंसकाणाम वृद्धि, दुर्हुणानाम का होगा हुणानाम, सॉरी दुर्हुणम का होगा हुणानाम वृद्धि, और दुष्पापी का होगा पापीनाम वृद्धि। बात करें हम अत्य अर्थ में। अत्य का अर्थ होता है नष्ट होना। क्या अर्थ होता है इसका? अत्य का अर्थ होता है नष्ट होना। ये अर्थ लिख दिया मैंने, नष्ट होना। अत्य, अत्य अर्थ में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त होता है? अति। <clears throat> कौन सा? अति। अत्य अर्थ में कौन सा उपसर्ग या अव्यय प्रयुक्त होता है? अति। अति किस अर्थ में होता है? अत्य यानी नष्ट होने के अर्थ में। किस अर्थ में? नष्ट होने के अर्थ में अत्य, अति उपसर्ग अत्य अर्थ में प्रयुक्त होता है। किस अर्थ में? अत्य। अत्य का मतलब ही है नष्ट होना। ठीक है, कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त होता है? अति। जब समस्त पद में अति उपसर्ग का प्रयोग दिखे तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में अति के स्थान पर अत्यय लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं? अत्यय लिख देते हैं। दोबारा से सुमन समझिए, अत्यय अर्थ में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त होता है? अति। अत्य का अर्थ क्या होता है? नष्ट होना। क्या अर्थ होता है? नष्ट होना। जब समस्त पद में अति उपसर्ग दिखे तो समास विग्रह करने पर संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा करके अंत में अति के स्थान पर अत्यय लिख देते हैं। अब समझिए, जैसे देखो अति आपको दिख रहा है किस अर्थ में? ये अत्य अर्थ में, यानी नष्ट होने के अर्थ में। जब अति आ रहा है सभी में तो हम सब में क्या लगा देंगे? अत्य। क्या लगा देंगे? अत्य। सभी उदाहरणों में लगेगा अत्य। ठीक है, अब बात करें हिम शब्द की। इसमें हिम है, इसमें शीत है, इसमें यौवन है, इसमें ग्रीष्म है, इसमें धन है, इसमें कंटक। ठीक है, हिम शब्द में षष्ठी लगा दीजिए आप, हिमस्य। क्या होगा? हिमस्य। शीत में लगा दीजिए आप शीतस्य, और अति के स्थान पर अंत में क्या कर देंगे? अत्य। यौवन में लगाइए आप यौवनस्य, और अति के स्थान पर क्या होगा? अत्य। ग्रीष्म में लगा दीजिए आप ग्रीष्मस्य। अति के स्थान पर अंत में क्या करेंगे? अत्य। धन में लगाइए आप धनस्य। अति के स्थान पर अंत में क्या करेंगे? अत्य। कंटक में लगाओ कंटकाणाम, षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लगाया ये कंटकाणाम, कंटकाणाम अत्य। देखिए कहीं एक वचन है कहीं बहुवचन है, इस चीज से आपको फर्क नहीं पड़ने वाला है। यहाँ पे आप कंटकस्य अत्य भी कर सकते हो, कंटकस्य अत्य या कंटकाणाम अत्य। जब अति उपसर्ग, देखो समस्त पद में जब अति उपसर्ग आए तो संज्ञा पद में षष्ठी विभक्ति लगा देंगे और अंत में अति के स्थान पर क्या लिख देंगे? अत्य लिख देंगे, समास विग्रह हो जाएगा। जैसे अति हिमम का होगा हिमस्य अत्य, अति शीतम का होगा शीतस्य अत्य, अति यौवनम का होगा यौवनस्य अत्य, अति ग्रीष्मम का होगा ग्रीष्मस्य अत्य, अति धनम का होगा धनस्य अत्य और अति कंटकम का होगा कंटकाणाम अत्य। तो विद्यार्थियों आज हमने यहाँ तक ही अध्ययन किया, बाकी करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, thank you.